जै मस्य की दोस्तों येशु के गीत के इस एपिसोड में आपका बहुत-बहुत सौगत है येशु के गीत के इस एपिसोड में हम लेकर के आए हैं बहुती मधूर गीत, बहुती फेमस गाना आज का दिन यह हुआ ने बना है इस गीत पे कॉंगो कैसे बजाए जाए वो भी बहुती आसान तरीके से आएए सीखते हैं तो दोस्तों आज जो हम आपको गीत सिखाने जा रहे हैं कॉंगो पे वो है आज का दिन यह हुआ ने बनाया है और इसको सीखने का आसान तरीका भी बताएंगे और थोड़ा सा आसान से थोड़ा सा कॉंप्लिकेटिट तरीका भी बताएंगे आपको लेकिन वो आपकी प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है कि आप उसे कैसे सीखते हैं तो एक बार मैं पहले रिक्वेस्ट करूँगा शैनन से कि इस गीत को गाएंगे और मैं आपको कॉंगो पे बजा के दिखाओंगे आज का दिन यह हुआ ने बनाया है हम इसमें आनंदितो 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 यह जो भी आपने कॉंगो पे बीट सुनी यह जो बीट है यह 2-4 की बीट है बहुत असान कैसे है कि यह जो भी मैंने आपको बजा के दिखाया यह हाथ और फिंगर का कमाल था मेरा हाथ जो हतेली है मेरी पाम वो लेफ्ट और यह मेरा राइट तो अगर मैं 2 बोलता हूं त अगर आप तीनों पर भी अभी जैसे पैक्टिस करना शुरू करते हैं एकदम चे नहीं कर पाते हैं तो आप क्या कर सकते हैं जैसे देखे स्लो करके करना क्या होता है लोग इसमय क्या करते हैं सीखने वाले इस को जो टैंपू है ना जो इसका रिदम है वो छलती है इसे अपको इसके अंदर आपना एक रिदम टेम्पो बनाके चलना है फिर इसको धीरे-धीरे स्पीड पर लाते जाई है और फिर जब इस्पीड में आ जाए तो जो टू है और फिर आपी स्पीड बना सकते हैं यह तो होगी बहुत ही ओडिनरी और सिंपल रिदम जो की मैं समझतों कि एक चोटा बच्चा भी बया सकता है कुछ भी नहीं होगा उसके हाथ में अगर आपको उंगो देता है पट-पट-पट-पट-पट-पट करने लगता है वही आपक और जो थोड़ा सा कॉंपलिकेशन है वह क्या है यह तो वही रहेगा जैसे चल रहा है वान तू अब यह जो टक-टक है यह कैसे आ रहा है इसको आप स्पीड में बजाईए फिर टक-टक यह टक बजने में कैसा है का और यह कॉंगो की खासियत हो किती है कि जब आप इसको बजाने लगते हैं और यह जो कॉंगो बीट है आप यकीन वाने है जरा सा आप बजाएंगे यह कॉंगो बीट अपने आप आपको डबल हाथ पढ़ना शुरू हो जाएगा जब आप शुरू करेंगे तो इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है काफी दिर करते रहेगा एक साथ है यह ऐसे नहीं है यह जैसे कोई डबा गिरता है टटक की आवाज आती है यह टटक टटक करना है और फिर यह इस बीट के साथ आपको मिला देना है तो यह गाना आपका complete होता है एक पर फिर मैं आपको बजा के दिखाता हूँ पहले simple बजाओंगा फिर मैं आपको यह जो दूसरी वाली pattern है उसके कि तो आप इसे मैं अंदो यह किया कर द być आखिर हेँ अचा एक टिटितितितितितितिति वह तो जब बैएंगे आपना तो वह आपढ़ा सकते हैं है यह र Positive दब तो जब स्पीड आ जाए बात में तो आप इसको add-on कर सकते हैं नहीं तो आपका simple गाना भी जो है बहुत अच्छे तरीके से बच जाएगा तो कैसा लगा आपको यह episode हमें उमीद है कि आपको यह tutorial बहुत जाता पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो हमें comment करना मत भूल हमारे को आप follow कर सकते हैं Instagram पर भी at the rate येशुकेगीत और इसके साथ साथ हमारी website www.yeshukegit.com आप वहाँ पर आकर के इन गीतों के notations ले सकते हैं इन गीतों की chords मिल सकते हैं आपको वहाँ पर और आपको lyrics भी वह पर आप होते हैं तो देखते रही हमारे tutorials God bless you all झाल